हम सभी पॉलिथिन को इस्तमाल जरूर करते हैं पर आज हम कुछ ऐसे इसके यूज देखेंगे जो कि आपने इससे पहले कभी भी नहीं देखेंगे जिससे कि धेर सारे पैसो की बचत होगी घर भी ओर्गनाइज होगा और गंटों के काम मिंटों में हो जाएंगे वीडियो ब मैंने इसको नीचे से कट किया है अब यहाँ पे हमें हाथ रखना है और इसको आउटलाइन करनी है उंगलियों के तूर दूर से हमें इसको इस तरीके से आखना है तो देखें यह तयार हो चुका है अब यहाँ पे हमें एक चाकु चाहिए हमें थोड़ा सा चाकु गरम करन ज्यादा बिल्कुल भी नहीं अगर ज्यादा करोगे तो इसे निकलेगा साइड से और इसे हमें निकालना भी है और चिपकाना भी है तो बस इस तरीके से हलका सा चाकू गरम कर लीजे यहां पर आप देख सकतो यह कट भी हो रहा है और चिपक भी रहा है मतलब यह बहुत ही बन रहा है तो चाकू को बस आपको ध्यान रखना की ज्यादा गरम नहीं करना है कई बर ऐसा होता हमारे पास हैंड ग्लोज नहीं होते और हमें जरूरत होती ही जैसे के क्लीनिंग कुछ करनी है या फिर डाय लगाना है तो उसके बाद आपको एक तो खरीदने पड़ेंगे या फिर वैसी काम चलाना पड़ेगा पर आज के बाद बिल्कुल भी नहीं घर में पड़ी पॉलिटन बस ले लीजिए और इस तरह के से आप इसे हैंड ग्लोज बना सकते हो देख सकते हो एक मिन से भी कम टाइम में ये बनके तयार हो जाता है और बहुत ही अच्छे से पर पॉलिटन लिए और यहां पे आमें लेना है कोई भी थोड़ी थोड़ा सा मोटा वाला एक पेपर इस सरीके से पेपर ले लिजा ये और पालिटन डाल के आप इसे रेड़ी कर लिजी आप देखे घर में ऐसी कोई फरिनिचर होते बेड होता जिसमें बहुत ही कम स्पेस हो जो कि बहुती कम स्पेस होता है कई बार हमारे गर में से कोई फरनीचर होते जिसे हम साफ करना चाहते पर होता नहीं है किसी और को ये फरनीचर उठाना पड़ता है पर आज के बाद बिल्कुल भी नहीं आप देख सकते हैं खुद अकेले ये आकाम आसानी से हो जाएगा गर क इसको हमें बचाना है और पैसे भी बचाने तो इसके लिए आपको यहां पर यूज करनी पॉलिथीन तो कोई भी एक पॉलिथीन ले लिजे दो तिन भी आप ले सकते हैं अगर चोटी पॉलिथीन है तो और इस तरीके से पहले हैंडल डालके ये वाला हिस्सा उपर की इसके लिए जिसे क्लीन करें बहुत ज़्यादा गीन आती है हाथ गंदे हो जाते हैं जैसे कि बातरूम, टाइल सिंग, वाच बेसिंग तो इसके लिए यहां पर हमें पॉलिथीन यूज करनी है जिसे कि आप इस सरीके से हाथों में पहन के बहुत ही आराम से क्लीनिंग कर पाओगे जिससे कि घर भी साफ होगा हाथ भी गंदे नहीं हो होंगे, बहुत सारे लोग ये ट्रिक फॉलो करते होंगे पर जिन को पता नहीं उनके लिए बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि बहुत लोगों के सावन से हाथों में एलर्जी हो जाती है तो उनके लिए भी बहुत ज़्यारा फाइदेमन सावित हो सकता है, बरतन मांचते चीज़े खराब हो जाती है, तर देखें साल भर के लिए हम जो चीज़े स्टोर करके रखते हैं जैसी की पापड अचार तो उसके जो जार होते हैं उसके उपर इस तरी के साब पॉलिथिन लगा लीजे जिसी की चीज़े बिल्कुल भी हवा नहीं जाएंगी और खराब न तो इसके लिए आपको यह पूरा जो हमने अंग्लोस बनाया था उसका यूज कर सकते हो ब्रश रखने के लिए जूकि बहुती आराम से पूरे फैमिली के ब्रश आते हैं और अलग-अलग सेपरेटली रहते हैं आपसी चाहिए कई भी रखो बिल्कुल भी ब्रश खराब न ज़ाड़ तो मारना क्लीनग करना जरूरी है तो इसके लिए आपके यह दोनों जो दिक्कते हैं वो दूर हो जाएगी एक ही ट्रिक से तो यहाँ पे हमें क्या करना है ज़ाड़ लेना है और एक पॉलिथिन लेनी है ज़ाड़ के हिजाब से छोटी बड़िवड़ी पॉलि थिन को भी इस तरीके से लगा सकते हो तो इसे में यूज़ करके भी दिखाने वाली हूँ बहुत ही ज्यादा यूसफुल है मुझे तो बहुत काम आता है क्योंकि कई बार ज्याड़ू गिला हो जाता है न उसके लिए तो यूज़ ज्यादा फायदे बन साबित होता है तो क् इतने अच्छे से कच्रे को हमने घटा किया है बहुत ही आराम से क्लिनिंग भी होगी और ज्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और पॉलितिन के यूज़ अच्छे लग रहे हो तो जरूर फ्रेंड्स और फैमली के साथ वीडियो को शेयर कीजिए और यहाँ पे हमारी जो न संजड भी खतम होगा तो देखे यह बनके तयार हो चुका है अगर आपको और मोटा बड़ा चाहिए तो दो तिन पॉलितिन को इस तरह के से तयार कर लीजे और यहाँ पे हमें वाइपर के पुरानी डंडी लेनी है कोई भी लकडी ले लीजे जो की लंबी हो जिससी की जह यहाँ पे आपका हाथ नहीं पहुच पाता वहाँ पे यह जाके घर का काम करेगा तो देखे यहाँ पे मैंने गाट लगा ली है चाहो तो आप यहाँ पे रबर और डोरी भी लगा सकते हो बहुत अच्छे से टाइट कर लीजे और देखे कई बार ऐसा होता ना घर की दिव बारे भी साफ होंगी एक बार जरूर ट्राय करके देखे और इससे आप जाड़ो भी लगा सकते हो अगर आपको कमर में दर्द है तो उपर उपर से घर भी साफ हो जाएगा कई बार एमर्जेंसे में कई बाहर हो या फिर जाड़ो नहीं है खराब हो आए कुछ भी ऐसे एम पॉलिथिन हो जाती जो कि रखने की जगह नहीं होती है बहुत ज़्यदा स्पेस ले लेता है ऐसे रखो तो गंदा भी लगता है गर ऑर्गनाइज नहीं लेगेगा पर आगर आपको पॉलिथिन कहीं बैग में लेके जाने है तो बहुत सारी पॉलिथिन एक ही जगह चाहो टिफिन में दो या कहीं लेके जाना हो तो इस रिके से लेके जाईए जिसी के दोनों जण्रट करते हेंगए पहले हमें बहुत राइक कीजेंगर शियर कीजिए और चानल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू